अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back my YouTube channel. Friend, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ सऊदी हुकूमत की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आ रहा है कि कोरोना का तीसरा डोज Vaccine सबको लगाना ज़रूरी है, यानी Booster Does. सऊदी वज़ारत दाखिला की तरफ से और सऊदी वज़ारत सेहत के तरफ से ये अपडेट दिया गया है। आप सभी फ्रेंडों के साथ ये बताने वाला हूँ, लेकिन सबसे पहले इस अपडेट के बारे में जानने से पहले नया कानून जानना ज़रूरी है। सऊदी अरब का Booster Does का नया कानून क्या है? सऊदी अरब ने कुछ हफ्तों पहले यह ऐलान किया था, ऐसा आदमी जो सऊदी अरब में एक Vaccine लगा हुआ है और छः महीने तक दूसरी Vaccine नहीं लगवाई है, उसका इम्यून स्टेटस ख़त्म हो जाएगा, यानी हटा दिया जाएगा Tawakkalna ऐप से। यह पुराना नियम था और यह पहला नियम था। उसके बाद कुछ हफ्ते पहले एक अपडेट दिया गया कि तो आदमी नब्बे दिनों के अंदर कोरोना का दूसरा Vaccine डोज नहीं लगवाएगा तो उसका इम्यून स्टेटस ख़त्म हो जाएगा, यानी हटा दिया जाएगा। या एक आदमी एक कोरोना का Vaccine लगवा ली, उसका Tawakkalna Status इम्यून शो हो जाएगा, लेकिन नब्बे दिनों का अंदर वो दूसरी कोरोना का Vaccine नहीं लगवाता है तो तवक्कलना से उसका इम्यून स्टेटस हटा दिया जाएगा, यानी ख़त्म हो जाएगा। जब दूसरी Vaccine लगाएगा तो फिर से पहले वाला Vaccine शो हो जाएगा, यानी फुल्ली इम्यून दिखाई देगा। लेकिन दोनों वैक्सीनों के बीच नब्बे दिनों से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। सऊदी अरब का लेटेस्ट कानून था, लेकिन अभी जो कानून आया है उसमें ये कहा गया है कि एक फरवरी 2022 तक इस नए कानून को लागू किया जाएगा। अगर आप दोनों डोज Vaccine लगवा ली है तो आपको तीसरा डोज Vaccine लगाना बहुत ज़रूरी है, यानी लाजिम है। जिन लोगों का उम्र 18 साल 18 साल से ज़्यादा है, उन लोगों का का तीसरा डोज Vaccine नहीं लगाए हैं तो उनका इम्यून स्टेटस ख़त्म हो जाएगा, यानी Tawakkalna ऐप से तो इम्यून स्टेटस हटा दिया जाएगा। अगर आप तीसरी डोज Vaccine नहीं लगवाए हैं तो आपका पहले दो डोजों का Vaccine का इम्यून स्टेटस हटा दिया जाएगा। दूसरी डोज के बाद आठ महीने के अंदर आपको Booster Does लगाना ज़रूरी है। अगर आपका दूसरी डोज Vaccine के बाद आठ महीने से ज़्यादा हो जाएगा तो आपको Tawakkalna ऐप से इम्यून स्टेटस हटा दिया जाएगा, यानी ख़त्म हो जाएगा। यह लेटेस्ट कानून आ रहा है एक फरवरी 2022 से। अगर आप दोनों Vaccine लगवाए हुए हैं तो आप अपने Tawakkalna में जाकर देख सकते हैं, आप आपका एक फरवरी तक छः महीना हो रहा है या आठ महीना हो रहा है। आप तीसरी Vaccine ज़रूरी लगवाएं। अगर आपका आठ महीने से ज़्यादा हो जाता है तो आपसे Tawakkalna ऐप से इम्यून स्टेटस हटा दिया जाएगा, लेकिन हमेशा के लिए ख़त्म नहीं होगा। जब आप कोरोना का तीसरा Vaccine लगवाएंगे तो आपका इम्यून स्टेटस पहले वाला ही शो होने लगेगा, यानी फुल्ली इम्यून स्टेटस शो होने लगेगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा हो तो एक लाइक तो बनता है और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह का इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। Thanks for watching.